आज मैं आपको दिखाने जा रही हूं पटापट आलो चाट बनाने में जो जो इंड्रियेंस मैंने यूज किया है वो हमेशा गुरह में अबलेमें होता है कभी अचानक समयमान आ जाएं तो आप इस आलो चाट को बना सकते हैं और यह खाने में भी बहुत तेस्टी होता है तो चलिए अब शुरू करते हैं पटापट आलो चाट बनाने के लिए हमेशा आएं दो मेडियम साइज के आलो चोटे टुक्रों में कटा हुआ दो हरी मिर्ज बारिक कटा हुआ एक टमाटर बारिक कटा हुआ आधा कप खीरा बारिक कटा हुआ आधा कप मतर काला नमग स्वात के अनुसार इमली का पल्प तीन से चार बड़े चम्मच नीबू का रस दो छोटे चम्मच सेओ आधा कप एक तिहाई कप बारिक कटा हुआ धनिया पत्ता कालिमेर्ज पाउडर आधा छोटा चम्मच आमचूर पाउडर आधा छोटा चम्मच पहले हम एक बोल में अबले हुए आलू ले लेंगे इसके बाद इसमें उबले हुए मट्र डाल देंगे कटा हुआ खीरा डाल देंगे कटा हुआ टोमाटर डालेंगे और कटा हुआ हरमेज भी डाल देंगे और थोड़ा सा धन्यापता डाल देंगे और थोड़ा सा धन्यापता हुआ बाद में देंगे और इस अच्छी तरीके से मिला लेंगे इसके बाद हम इसमें डालेंगे इमली का पल्प अब हम इसमें स्वात के नों सार काला नम्मक डाल देंगे अब हम आम चुड़ पाउडर और कालमेश पाउडर डाल देंगे इसके बाद निवू का डाल देंगे और इसे अच्छी तरीके से मिला लेंगे अब ये तैयार है लास्टली हमें स्कूप पर सेव डालेंगे और दन्यापता डालेंगे गानिश के लिए ये तैयार हो गया है हमारा बता पे डालो जाटेंगे अगर आपको मेरी रेचिपी पसंद राए तो आप मेरी वीडियो पे लाइक के लिए और वी चैनल को सब्सक्राइब चलूर करें